naye ghar में गृह प्रवेश के बाद सुख शांति के लिए करें ये उपाय। मनुष्य घर बनवाता है सुख शांति और सुकून से रहने के लिए, लेकिन जब naye ghar में जाते ही कार्यों में अड़चने आनी शुरू जाती हैं और धीरे-धीरे सुकून गायब होने लगता है, जिसके कारण व्यक्ति सोचता है कि इससे तो अच्छा किराए का पुराना मकान था। अगर नए मकान में प्रवेश करते ही रोजगार में गिरावट, परिवार के लोग अस्वस्थ, सबका अचानक चिड़चिड़ा स्वभाव, बरकत में कमी, अपने ही पराये हो जाएं तो समझ लीजिए कि अवश्य ही आपके नए मकान में कुछ न कुछ वास्तुदोष जरूर है। वास्तुशास्त्र के अनुसार वास्तुदोष निवारण के लिए नए भवन में प्रवेश से पूर्व कुछ उपाय अवश्य करने चाहिए। एक, अगर नए मकान में आते ही परिवार में कोई बीमार रहने लगे तो खाने के बाद गुड़ का प्रयोग करना चाहिए। दो, naye ghar में आते ही सब गड़बड़ हो रहा हो तो पूरे भवन में पीले रंग के पर्दे का प्रयोग करें तथा सारे मकान में हल्दी के घोल के छींटे मारें, जिससे नवग्रहों में सर्वाधिक शुभ ग्रह बृहस्पति के आशीर्वाद से घर परिवार फलने फूलने लगे। तीन, अगर मकान में हवा का आगमन सुचारू रूप से नहीं हो रहा है, कमरों के अंदर घुटन सी लगती है, तो यह भी एक वास्तुदोष है। इसके निवारण हेतु सफेद वस्तुओं का दान करें, जैसे सफेद चावल, कपूर आदि। चार, सुबह के समय सूर्य की रोशनी किरणें मकान में आना अति आवश्यक है। अगर मकान में अंधेरा सा रहता है तो यह भी दोष की श्रेणी में आकर दुर्भाग्य, रोग शोक का सृजन करता है। निवारण हेतु रात को लाल मसूर की दाल को मकान में चारों तरफ फैला दें तथा सुबह उठकर उसे बाहर फेंक दें। पांच, अगर बार-बार मकान में सीलन आदि की रोकथाम कराने के बाद भी सीलन न जाए और रहने वाले लोगों को सांस की बीमारी, अस्थमा आदि की समस्या लंबे समय तक हो तो ऐसे में प्रत्येक सोमवार को खीर का भोग भगवान को लगाएं तथा उसे स्वयं खाने के साथ-साथ अपने रिश्तेदारों तथा प्रिय लोगों को भी खिलाएं। छह, अगर आपके बच्चे आपका कहना नहीं मानते, पढ़ते नहीं हैं, तो तांबे पर बने सूर्य यंत्र को अपने मुख्य द्वार पर लगाएं तथा अपने पूजा स्थल पर भी सूर्य यंत्र स्थापित करें तथा उसकी पूजा करें। सात, अगर naye ghar में आने के बाद नींद न आने की शिकायत हो गई है तो पांच हल्दी की गांठ को पीले कपड़े में बांधकर अपने सोने वाले तकिए में रखें। साथ ही मकान के कच्चे भाग में हरा धनिया उगाएं।
इससे आपको राहत मिलेगी। आठ, अगर घर में लगे पेड़ पौधे या तो सूख जा रहे हैं अथवा फूल नहीं दे रहे हैं, तुलसी जी बार बार सूख जा रही है, तो ऐसे में गमले के नीचे सफेद चावल, कपूर रख दे तथा मिट्टी पर भी कुछ चावल बिखेर दें। इससे समस्या का समाधान होने लगेगा। नौ, अगर नए मकान में आते ही रोजगार में अचानक गिरावट आ जाए, बरकत में कमी होने लगे, तो कच्चे धानी के सरसों का तेल का दान करें तथा शनिवार शाम को पीपल पेड़ में तेल का दिया जलाएं। दस, naye ghar में प्रवेश करते ही रिश्तेदारों से बिना बात के कलह होने लगे तो तांबे का पैसा दान करें तथा तांबे का सिक्का जटा वाले नारियल के साथ जल में बहाएं। इसके साथ ही धार्मिक ग्रंथ दान करें। अगर आपको लगता है कि naye ghar में आपकी सुख शांति बाधित है तो ये उपाय करें। एक, स्वास्तिक यंत्र घर के मुख्य द्वार के ऊपर लगाएं। दो, गणेश जी प्रतिमा मुख्य द्वार के बाहर तथा अंदर लगाएं। तीन, ईशान कोण में तांबे के पात्र में पानी रखे तथा उसके ऊपर कटोरी रख करके उसमें पांच मोती रखे। चार, वास्तुदोष नाशक यंत्र घर में लगाएं। पांच, घर में लाफिंग बुद्धा, कछुआ, रत्नों का पेड़ लगाए। छह, रोज घर में नमक का पोछा लगवाए। सात, बंद घड़ी घर में न रखें। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।